चार हजार किलोमीटर हम चले हजारों लोगों से मिला और आपने देखा होगा कि लाखों लोग उस यात्रा पे चले यात्रा में कोई गिर्ता था धक्का लगता था जैसे अभी लग रहा है कोई गिर्ता था एक दम भीर उसको उठा लेती थी भीर उसकी रक्षा करती थी किसान आए मजदूर आए वियापारी छोटे वियापारी आए बेरोजगार युवा आए उन्होंने अपनी बात रखी उनके दिल में जो दर्द था दर्द था उसके बारे में उन्होंने मुझसे अकेले मिलकर क्योंकि होता घा था बड़ी सी भीर थी भीर के बीच में चल रहा था और मेरे चारो तरफ थोड़ी जगह अहोती थी तो उसमें लोग आजाते थी कि जैसे आज कल हम यहाँ जीप में कर रहे हैं तो आते थे और कहते थे चोटे वीण पारी कहते थे हमें डर लगता यह कल का नहीं पता क्या हो जाए ऐसा माहुल बन गया है पुरी यात्रा में मैंने नफरत कहीं नहीं देखी BJP के लोग भी आते थे RSS के लोग आते थे जैसे ही वो यात्रा में आ जाते थे वो प्यार से बूलते थे तो ये देश मोहबबत का देश है ये देश नफरत का देश नहीं है और ये देश जब ही मजबूत होता है ये जब ही मजबूत होता है जब ये एक साथ मिल के काम करता है जैसे कोई भी परिवार में आपका नाम क्या है बलिया से प्रभाद सिंग जी अगर आपके परिवार में भाई-भाई के बीच में लड़ाई हो जाती है तो परिवार मजबूत होता है और कमजोर होता है बोलिए बोलिए कमजोर होता है तो अगर देश में भाई-भाई से लड़ जाए तो देश मजबूत होगा कमजोर होगा तो सबसे बड़ी देश भक्ति क्या होती है देश को एक साथ करना एक जूट करना जोड़ना ही इस देश की देश भक्ति है और सुनिये देखिये अजीब सी बात थी इस देश की मैं आपको शक्ति बताना चाहता हूँ जैसे अभी मैं यहां आया मंदिर में मैंने मर्था टेका गंगा जी का प्रनाम करने आया हूँ मैं उसके सामने गंगा जी के सामने मैं यहां अहंकार से नहीं आया हूँ मैं सिर जुका के सिर नीचे जुका के ऐसे मैं गंगा जी के सामने आया हूँ वैसे ही वैसे ही जब मैं भारत जोड़ो यात्रा बें चल रहा था मैं सिर जुका के जो भी मेरे सामने आता था मैंने अपनी टीम को कह दिया आप इनसे पूछिए भारत जोड़ो यात्रा से पहले इन्होंने मुझे पूछा राहुल जी हमें करना क्या है मैंने उनको कहा देखो यात्रा में बहुत सारे लोग मुझे मिलने आएंगे गरीब लोग आएंगे अमीर लोग आएंगे सब के सब लोग आएंगे सब बोलेंगे जो भी आएगा उसे ऐसा लगना चाहिए कि मैं अपने घर आया हूँ अपने भाई से मिलने आया हूँ और प्यार से उसको अंदर उसकी मुलकात होनी चाहिए और प्यार से वो बाहर जाए तो जब हम यह कर रहे थे सुनिए बेशान्त हो जाए जब हम यह कर रहे थे अरे भाई आ रहा हो नाम क्या है तुमारा राहूल नाम तुमारा नाम राहूल है आजा उपर आजाओ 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 उपर आजाओ राहूल तो जब हम चल रहे थे हमें कोई धकानी नहीं होए सुपह छे बज़े शुरू शाम के 7 बज़े खतम होती थी 12 गंटे चलते थे कोई धकान नहीं क्यों? क्योंकि देश की शक्ति हमारे साथ उस आत्रा में थी क्या नम है तुमारा? नाम क्या है तुमारा यहां बेढ़ जाओ आजाओ उपर आजाओ अरे आजाओ भई बैट तो चीनेंगे वो उनको भी अपना काम करना है यहां बेढ़ जाओ अब देखो यह अब अब एक राहूल दूसरे राहूल से बात करेगा अब देखो देश में जो नफरत फैलरी है उसका मैं आपको कारन दिखाता हूँ राहूल आप कितने समय से रोजगा ढूंड रहे हो रोजगार चीन रहे हैं हम लोग को हम लोग चातर पढ़ रहे हैं इस साल से क्या करेंगे आगे अच्छा एक बात बताओ तुमने कॉलेज गया यूनिवर्सिटी गया अभी पीजी कर रहा हूं अच्छा आपने इसमें कितना पैसा डाला है किया सबमग आद अच्छा किए पढ़ने में पढ़ाई में शुरु आज से लेकर आज तक कितना पैसा दिया आपने भकारने आपके पापाने शुरु आचrition नहीं कर सकते हैं जो पत्व मेरा रहे हैं तो आपने 2-3 लाग रुपए तो लगा दी होंगे, उससे पांच गुना लाधा, उससे पांच गुना जादा, तो आपने 20 लाग रुपए रोजगार पाने के लिए लगए थे, और आपको पता लगा कि 10 लाग रुपए प्राइवेट कॉलीजिज ने, यूनिवर्सिटीने आपके जेब से निकाल लिए और रोजगार नहीं मिल रहा है आपको क्या लगता है कितने सालों में मिलेगा आपको रोजगार लोग मैं चिरूती से घंभिरता सलेते हैं नहीं नहीं सुनो वो सब ठीक है मगर अभी हम बेरोजगार की बात चाहते हैं अच्छा अब एक बात बता हूँ एक बात बता हूँ आपको नोजड़ बंदी से फायदा हुँआ नहीं सर कोई फाइदा नहीं हुगा अच्छा नोट बंदी से यहां कि दे को फाइदा हुआ देश में दो सबसे बड़े मुद्दे हैं कौन से मुद्दे हैं बेरोजगारी और दूसरा बेरोजगारी और अब जहां भी देखो आपको दो हिंदुस्तान दिखेंगे एक अरभपति वाला और एक गरीबों का हिंदुस्तान सई अब देखो यह मीडिया वाले एन आए वाले यह सब तीवी पकड़े हुए यहां पे इनको देखो पी टी आई एन आई इंडिया टुडे नेटवर्क दस नेटवर्क बारा नेटवर्क चौदा आई एक टूर्क दो pagनाहे कि अक airflow लिवा ओक वार। कर दो दकाए मिशना का डेए घू 1-2-3 कि बाले आई प्र।